Hey, this is Kamil and you watching KamDzyn. तो दोस्तों जो आज की वीडियो है one of the most important है और ये वीडियो बनाने का मेरा सिर्फ एक मकसद है क्योंकि मैंने ये मैं ये मैंने ये प्रॉब्लम फेस की जिस वजह से मुझे लगा कि इस टॉपिक पे वीडियो बना देनी चाहिए। तो वीडियो जो होने वाली है वो autocad पे होगी। बेसिकली आपने कई ढेर सारी पॉली लाइन अगर खींच रखी है तो उन सारी पॉली लाइन का आप लेंथ कैसे मेजरमेंट करेंगे, ठीक है, सरकमफ्रेंस उसके चार दीवारी कैसे मेजरमेंट करेंगे। फॉर एग्जांपल आपने कोई बड़ी सी लैंड के पास सर्वेइंग किया है और वो लैंड प्रॉपर लाइन नहीं है, वो पॉली लाइन कई सारी लाइनों का मैशअप है, तो उस तरह की लाइन का जो सरकमफ्रेंस या कह लीजिए जो उसकी परिधि है, जो उसके चारों तरफ की बाउंड्री है, उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो इस वीडियो में हम यही जानेंगे। और बाकी जो autocad बिल्कुल नहीं जानते और सीखना चाहते हैं तो मेरी autocad की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, उसमें मैंने बेसिक से autocad के बारे में बताया है। और जो मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन तो वो दबाना बिल्कुल भी ना भूलें to get triple T tips, tricks and tutorial. So without making any further ado, let's get started this video. So welcome in AutoCAD 2022। तो जो मैं AutoCAD यूज़ कर रहा हूँ वो 2022 वर्जन है, मतलब सबसे लेटेस्ट वर्जन मैं AutoCAD का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो जिसमें मैं जो जो ऑप्शन लूँगा, हो सकता है 2018-17 के AutoCAD में ये ऑप्शन सिमिलरली हो, अगर उनसे नीचे का होगा तो मैं बता दूंगा कि किसमें कहाँ पे वो ऑप्शन मिलेगा। तो बेसिकली हमें जानना क्या है कि हमें किस तरह से, ये हमारा एक area है, हमारे एक प्रोजेक्ट का area है जिसकी ये बाउंड्री है। अब इसको हमें नापना है कि इस बाउंड्री की लेंथ कितनी होगी एक्चुअल में। फॉर एग्जांपल मान लीजिए हमको इसके चारों तरफ fencing करानी है, ठीक है, चार दीवारी उठवानी है, तो हमको पता होना चाहिए कि लेंथ में कितना होगा ये लेंथ। तो इसका कोई प्रॉपर तरीका नहीं है autocad में, आप मेजरमेंट इसको नहीं कर सकते ऐसे रैंडमली, ठीक है ना। तो कोई कमांड है ऐसा कि जिसके थ्रू आप इसका area निकाल या इसकी लेंथ निकाल सकते हैं। मगर इसमें एक तरीका है जिसमें हम एक एक्सटर्नल फाइल का सहारा लेते हैं जिसके थ्रू हम आसानी से इसकी लेंथ बता सकते हैं, ठीक है। तो वही एक्सटर्नल फाइल मैं लोड करूंगा और उसके थ्रू मैं इसका लेंथ कैलकुलेट करूंगा और उस फाइल को मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप वो फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। और जो प्रोसेस, जो स्टेप्स मैं ले रहा हूं उसके थ्रू आप भी अपनी पॉली लाइन की लेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अब इसमें मैनेज में आइए आप, ठीक है। अब जिसे जिसका मैनेज है ये, ठीक है, जिसके में ये मैनेज है वो तो ठीक है, किसी के में टूल्स होगा, ठीक। जैसे जो लेटेस्ट वर्जन है उसमें मैनेज में जाना है, और पुराने वर्जन है तो उसमें टूल में जाना है, और वहां से आपको करना है लोड एप्लीकेशन, ये वाला ऑप्शन, लोड एप्लीकेशन पे क्लिक करिए आप, आपकी विंडो खुल के आएगी, आपकी फाइल जो पड़ी होगी जहां पे, वहां से आपको करना है लोकेट। जैसे मेरे लुक्स इन ये डाउनलोड में देख रहा है, अगर आपने कहीं और रखी है तो आप उसको ड्रॉप डाउन करके आप उस फोल्डर में जा सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो मेरी फाइल डाउनलोड में पड़ी हुई है और ये फाइल ऊपर टोटल लेंथ नाम से पड़ी हुई है, ठीक। इसको मैंने किया, उसके बाद इसको लोड किया मैंने, ठीक है। अब लोड वंस, एक ही बार मुझे लोड करना है, ठीक है। ये वेरीफाइड पब्लिशर नहीं है इसलिए बता रहा है, उसे कोई इशू नहीं है, ये एक तरह का कमांड है। तो लोड वंस मैंने किया और क्लोज कर दिया। तो अब ये मेरा जो टीएल नाम से कमांड है, एलएसपी कमांड है, वो लोड हो गया है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, टी एल इंटर, ये देखिए, ठीक है, मेरा लेंथ टोटल बता दिया नौ सौ पैंसठ। अब जो यूनिट आपने सेट कर रखी होगी, अगर आपने मीटर में बना रखी है तो इसकी लेंथ वो मीटर में बता रहा है, अगर आपने फिट में दे रखा है तो वो फिट में बता रहा है, ठीक है। आपने जो यूनिट स्टैंडर्ड सेट कर रखा है उसके अकॉर्डिंग ये बताएगा। नौ सौ पैंसठ दशमलव बाईस। अब जो मैंने यूनिट लगा रखी है, जैसे मेरे में मीटर है तो ये नौ सौ पैंसठ मीटर ओवरऑल लेंथ है ये। तो अगर मुझे fencing करानी होगी तो नौ सौ पैंसठ मीटर की लेंथ मेरी लगेगी इसको चारों तरफ से कवर करने में, ठीक है। कि स्टेप क्या क्या करना है आपको, वो फाइल डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करनी है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपको इस तरह से जो जिसका भी लेंथ कैलकुलेट करना है उसको खोलना है वो फाइल। उसके बाद मैनेज में आना है, लोड करना है, ठीक है, और उस फाइल को ट्रैक करना है। यहाँ से लोड करने के बाद वो फाइल ये लोड करने के बाद लोड किया आपने, क्लोज किया, ठीक है, सक्सेसफुली लोडेड हो गई। अब आपको कुछ नहीं करना, इसमें टाइप टाइप करना है टी एल, इंटर मारना है, ठीक है, टी एल इंटर मारिए आप, ठीक। ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करिए, ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करिए, फिर इंटर मारिए। जैसे ही इंटर मारेंगे आपके सामने लेंथ आ जाएगी, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और बहुत ज़्यादा टाइम सेविंग है, ठीक। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो लोग नीडी हो तो उनको तक वीडियो शेयर कर दीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए धन्यवाद।